आज भारत धीमी गति से ही सही, लेकिन चीन की बराबरी करने में पूरी ताकत लगा रहा है। इस बात के नतीजे ये हैं कि आज भारत में manufacture हुए स्मार्ट टीवीज को करीब एक सौ इक्यावन यानी 151 कंट्रीज में export किया जाता है। भले ही इस export में किसी भी भारतीय brands का नाम शामिल ना हो, लेकिन जिस पैटर्न के साथ चाइना ने अपनी इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की शुरुआत की थी, भारत ने भी उस कदम पर अपनी चाल चल दी है। आपको बता दें, कनेक्ट टू India की रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने साल 2020 से लेकर के 2021 के बीच में करीब 55 मिलियन यूएस डॉलर के स्मार्ट टीवीज को एक सौ इक्यावन कंट्रीज में export किया है। और आज की मेन खबर यह है कि भारत ने स्मार्ट टीवी सेक्टर में एक बड़ा कदम रख दिया है। और हाँ, वीडियो के लास्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा गया है, तो उसका जवाब जरूर दीजिएगा। जहां Greater Noida based company Videotex Bharat के अंदर करीब 100 करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट करके एक नई स्मार्ट टीवी manufacturing यूनिट को सेटअप करने जा रही है। इस यूनिट में Global स्टैंडर्ड के हिसाब से आने वाली सभी टेक्नोलॉजीज के साथ स्मार्ट टीवीज को manufacture किया जाएगा। इससे पहले कंपनी के पास ऑलरेडी Greater Noida में एक यूनिट है, जहां पर करीब 1.4 मिलियन टीवीज को एक साल के अंदर manufacture किया जाता है। Videotex भारत की वो कंपनी है जिसके पास Lloyd, Realme, Toshiba, Hyundai, BPL सहित 15 से भी ज्यादा कंपनीज के साथ में पार्टनरशिप की है, जिनके लिए ये स्मार्ट टीवीज को बनाने का काम करती है। इससे पहले भी भारत में कई ऐसे प्लेयर्स हैं जैसे कि डिक्सन टेक्नोलॉजीज, वो भी भारत के अंदर अलग अलग brands के लिए स्मार्ट टीवीज को बनाने का काम करती है, जिसके दम पर हम export कर पा रहे हैं। फिलहाल कंपनी की नई यूनिट को एक लाख चालीस हजार स्क्वायर फीट में तैयार किया जाएगा, जिसके अंदर आईओटी टेक्नोलॉजी, सभी automatic machinery, robots, in house new design technology को इंक्लूड किया जाएगा। और कंपनी का दावा है कि इस नई यूनिट में करीब एक साल के अंदर 1.8 मिलियन स्मार्ट टीवीज को manufacture किया जाएगा। हम आपको ये भी बता दें कि एक सौ इक्यावन कंट्रीज में export होने वाला स्मार्ट टीवीज में कोई भी भारतीय brands का नाम शामिल इस वजह से नहीं है क्योंकि चाइनीज स्मार्ट टीवी मार्केट ने भारत के पूरे मार्केट को डिस्ट्रॉय कर दिया है। आज भारत के अंदर लार्जेस्ट स्मार्ट टीवी सेलर है Xiaomi, इसके बाद सैमसंग, Toshiba, सोनी सहित कई मल्टीपल प्लेयर्स हैं जो भारत के सेक्टर में काम कर रहे हैं। लेकिन आज भी जो सबसे ज्यादा सेल करने वाली कंपनी है वो है चाइनीज कंपनी Xiaomi कॉर्पोरेशन। वहीं ओवरऑल इस रिपोर्ट के हिसाब से देखा जाए तो भारतीय कंपनियां विदेशी कंपनियों के साथ में पार्टनरशिप करके स्मार्ट टीवीज को भारत में बनाने का काम करती हैं, जिसके बाद Domestic कंजम्पशन के साथ साथ इसे इंटरनेशनल मार्केट में export किया जा रहा है। फिलहाल बात करें हम आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, तो क्या भारत में ऐसी ही और कंपनियां तैयार होनी चाहिए जो अलग अलग ब्रांड के साथ में पार्टनरशिप करके भारत के अंदर स्मार्ट टीवी प्रोडक्शन को और ज्यादा बढ़ाएं, जिससे देश के अंदर लोगों को रोजगार दिया जा सकेगा। इसके अलावा हमारा export भी कई गुना ज्यादा बढ़ जाएगा। कमेंट सेक्शन में आप यस और नो में आंसर जरूर कीजिएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।